Okay, so hey guys, welcome to my YouTube channel. This is Gaurav Pandey and स्वागत है आपका एक और बिल्कुल नए लेक्चर में। और ये Quantum Mechanics का कोर्स चल रहा है हमारा, ठीक है। Quantum Mechanics का आज थर्ड लेक्चर है। सो, आज के लेक्चर में हम कॉम्पटन इफेक्ट के बारे में पढ़ने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में हमने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पढ़ लिया है। उसके अलावा ओरिजिन ऑफ Quantum Mechanics हम कवर कर चुके हैं ऑलरेडी। सो कॉम्पटन इफेक्ट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट एक uh, अपना टॉपिक है। क्वेश्चंस हर एक एग्जाम में यहाँ से न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं। इसके अलावा इसका डेरिवेशन इंपॉर्टेंट है अगर आप ग्रेजुएशन में हैं आपके सेमेस्टर एग्जाम्स के लिए, जो कि होंगे नहीं होंगे किसी को भी नहीं पता, बट हो गए तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो कॉम्पटन इफेक्ट में हम क्या करने वाले हैं आज के इस बारे, आज के इस लेक्चर पे। सबसे पहले हम करेंगे इसका इंट्रो कि आखिर होता क्या है कॉम्पटन इफेक्ट, क्या इस चीज़ में, क्या इसमें हम पढ़ते हैं, आ, क्या इसका सारा फिनोमिना है। उसके अलावा नेक्स्ट चीज़ हम पढ़ेंगे इसका डेरिवेशन। इसका एक फॉर्मूला होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है, आ, उसको बोलते हैं वेवलेंथ शिफ्ट का, वेवलेंथ शिफ्ट या कॉम्पटन शिफ्ट आप बोल सकते हो उसको, ठीक है। कॉम्पटन का, कॉम्पटन शिफ्ट का फॉर्मूला है, वेवलेंथ में शिफ्ट होता है उसका फॉर्मूला है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, उसका हम डेरिवेशन करने वाले हैं। सो बने रहिए इस पूरे लेक्चर में हमारे साथ, ठीक है। हम शुरू करते हैं। आ, तो अगर आप मेरे बारे में नहीं जानते हैं, this is Gaurav Kumar Pandey and I am an educator for IIT JAM, JSTIFR for physics, and I have qualified IIT JAM 2 times. Wait. Hmm. Also, you can subscribe to this channel for latest updates and for post strategy preparation related videos and lectures as well. Lectures की मैं सीरीज स्टार्ट कर चुका हूँ Quantum Mechanics, धीरे धीरे हम पूरा सिलेबस यहाँ पर कवर करेंगे। इसके अलावा आप, आप और भी बहुत सारे वीडियोज़ यहाँ पर देख सकते हैं प्रिपरेशन स्ट्रेटजी के रिगार्डिंग। नीचे चैनल पर जाइए और बहुत सारे वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी। So let's begin the Compton effect. अपनी वीडियो थोड़ा सा छोटी कर लूँ मैं ताकि आपको कंटेंट जो है वो ज़्यादा दिखे, ठीक है। And yes, you can subscribe to this channel for exclusive content for IIT JAM physics. ऊपर मेरे कुछ सोशल मीडिया हैंडल्स गिवन है, आप मुझे वहाँ पर फॉलो कर सकते हो। 1 2 3 तीनों आपको हैंडल्स यहाँ पर दिख जाएंगे। आप वहाँ पर मुझे मैसेज कर सकते हो, कोई डाउट आपको हो पूछ सकते हो। टेलीग्राम पर मैं इसके नोट्स भी अपलोड कर दूंगा as soon the lecture ends और दी कोर्स एंड्स, मैं वहाँ पर जो है अपने ये अपलोड कर दूंगा नोट्स। ओके, चलिए सो शुरू करते हैं। कॉम्पटन इफेक्ट आखिर होता क्या है। आ, जैसे हमने फोटो इलेक्ट्रिक में पढ़ा था, वो क्या करता है, लाइट के पार्टिकल नेचर को वेरीफाई करता है, ठीक है। सेम चीज़ यहाँ पर भी है कॉम्पटन इफेक्ट में भी। हम क्या करेंगे, we have a photon and we have an electron. Electron बैठा हुआ है अपने प्यार से इधर पे एक जगह पे। होगा क्या यहाँ पर, हम इस पर बॉम्बार्ड करेंगे लाइट, और लाइट बॉम्बार्ड करेंगे तो लाइट यानी फोटोन। सो एक फोटोन हमारा यहाँ से निकल कर आएगा, एच न्यू एनर्जी इसके हम मानते हैं। अब देखिए हम क्या बोल रहे हैं, लाइट का पार्टिकल नेचर, ठीक है। सो कॉम्पटन इफेक्ट में क्या होता है, this is also particle and this is also particle, दोनों एक एक पार्टिकल हैं भाई। दो पार्टिकल आते हैं टकराते हैं तो क्या होता है, this is scattering, इसको हम कॉम्पटन स्कैटरिंग भी बोलते हैं, ठीक है। स्कैटरिंग मतलब दो पार्टिकल भाई टकराएंगे तो कुछ वो होता है ना, कोलिजन यार, कोलिजन होता है, कैसा कोलिजन? इलास्टिक कोलिजन मान सकते हैं यहाँ पर हम इसको। तो इलास्टिक कोलिजन मानेंगे तो कोलिजन में क्या होता है, एक पार्टिकल एक कोने को चला गया, दूसरा दूसरे साइड को चला गया, एक इधर को चला गया, एक इधर को चला गया। भाई यार दो पत्थर ऐसे टकराओगे तो क्या होंगे, दोनों ऐसे चले जाएंगे ना अलग अलग डायरेक्शन में। कौन किस डायरेक्शन में जाएगा डिपेंड करेगा किस एंगल से टकरा रहे हैं, किस वेलोसिटी से, किस एनर्जी से एक दूसरे से टकरा रहे हैं। सेम चीज़ यहाँ पर भी है, दोनों पार्टिकल्स आए, this is the X axis, X axis के अलोंग आए, हम एक नॉर्मल सीन लेते हैं, ठीक है, जनरल केस लेते हैं। फोटोन इधर से आया, इलेक्ट्रॉन इधर से आया, अभी टकराया, इलेक्ट्रॉन एक अलग डायरेक्शन में चला गया। शुरू में इसकी वेलोसिटी जो है जीरो थी, बाद में we velocity के साथ मूव कर रहा है। अब ध्यान देना यहाँ पर हुआ क्या, फोटोन ने अपनी एनर्जी ट्रांसफ़र की है, ठीक है। ये जो एनर्जी थी ये एनर्जी इस इलेक्ट्रॉन को दी, तभी तो भैया मूव हुआ ना। एक पार्टिकल रेस्ट पर है, दूसरा पार्टिकल आके टकराया और ये भी मूव करने लगा। वाई? क्योंकि जो मूविंग पार्टिकल था उसने अपनी एनर्जी उस स्टेशनरी पार्टिकल को दे दी, जिसकी वजह से वो मूव करने लगा। यस, सेम चीज़ यहाँ पर भी हुई है। सो इस एच न्यू एनर्जी में से कुछ पार्ट इसने इसको दे दिया, यानी अपनी एनर्जी इसको दे दी। फोटोन की एनर्जी चलेगी इलेक्ट्रॉन में, तो क्या हुआ, फोटोन की एनर्जी कम होगी ना यार, यस और नो। मान लो दस इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी के साथ आया, इसको दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट दे दिया, क्या हुआ, आठ बचा इसके पास, यानी एनर्जी कम होगी इसकी। Now energy कम हुई है, एनर्जी कम हुई है, एनर्जी कम हुई गाइस, एनर्जी कम हुई मतलब फ्रीक्वेंसी कम हुई, यस और नो। एनर्जी कम हुई मतलब फ्रीक्वेंसी कम हो गई है। फ्रीक्वेंसी क्यों कम हुई, क्योंकि ई इक्वल्स टू होता है H nu, H is a constant, A is directly proportional to nu. एक चीज़ में कमी आएगी, दूसरे में कमी आएगी। Now we know that nu equals to C upon lambda formula है, मैं शायद फॉर्मूला अभी तक मैंने बताया नहीं ना, कोई नहीं, हम इनको बाद में डिस्कस करेंगे, बट एक आसान से फॉर्मूला है, इसमें कुछ ऐसा दिक्कत है नहीं। Nu equals to C upon lambda एक फॉर्मूला होता है, frequency, velocity of light and wavelength. So यहाँ से अगर न्यू बढ़ेगा सो लैम्डा कम होगा, और अगर न्यू कम होगा सो लैम्डा बढ़ेगा। Why? Because both are inversely proportional. फॉर्मूले में देख लो, सी इज ए कांस्टेंट ना यार, सी क्या है, speed of light which is a constant, that means nu is inversely proportional to lambda. So यहाँ से एनर्जी कम हुई, एनर्जी कम हुई तो फ्रीक्वेंसी बढ़ी, फ्रीक्वेंसी बढ़ी यानी वेवलेंथ बढ़ी। So Compton uh, effect can be defined as when an electron, sorry, when, yes, when an electron is hit by a photon, or when a photon collides with an, with an, sorry, with a stationary electron, then photon scatters at an angle, let's say theta, with an increase in wavelength. Yes or no? भाई एनर्जी कम हुई, एनर्जी कम हुई तो फ्रीक्वेंसी कम हुई, फ्रीक्वेंसी कम हुई मतलब वेवलेंथ बढ़ गई। यस, सो यानी फोटोन आता है या लाइट आती है, लाइट इलेक्ट्रॉन से टकराती है और स्कैटर हो जाती है at some angle theta with, with increase in wavelength, और we can say with the decrease in frequency और the decrease in energy. Also the electron scatters in some at some angle phi, let's say phi, ठीक है, दोनों एंगल्स को हमने नाम दे दिया, एक को थीटा एक को फाई। तो अब कार्रवाई शुरू करते हैं इससे आगे की, क्या कार्रवाई होगी इससे आगे, चलिए।
क्या होगा देखो, अब हमने क्या करना है, we have to derive a formula. Formula क्या है सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, ठीक है। होता क्या है, अब ये सब आपने समझ लिया कि इसमें कार्यक्रम आखिर चल क्या रहा है। So we have a change in uh, wavelength. Let us say initially this had a wavelength lambda and after collision uh, its wavelength increased to some lambda dash. So then the change in wavelength will be what? Lambda dash minus lambda s, final minus initial. Initial wavelength was lambda, final uh, wavelength was lambda dash. Then this is given by h upon m naught c into 1 minus cos theta. This is the formula for what? For the change in wavelength, और इसी को बोलते हैं कॉम्पटन शिफ्ट। क्वेश्चन कहाँ से आते हैं? इसी से आते हैं। क्या फॉर्मूला याद करना है और क्या करोगे? बिल्कुल इसको याद करना है, डिराइव करोगे? यस बिल्कुल करेंगे अभी, ठीक है। सो फॉर्मूले में आपको क्या पूछता है, आपको दे देगा कि we have a photon of some wavelength lambda equals to some, ठीक है, कुछ एंगस्ट्रम में आपको मान लीजिए टेन एंगस्ट्रम का एक फोटोन है, आ, उसने कुछ आ, एक इलेक्ट्रॉन से कोलाइड किया और वो लेट से थर्टी डिग्री पर स्कैटर हो गया। So find out the final wavelength, ठीक है। तो क्या करना है आपने, lambda, you know lambda, yes lambda आपको पता है, लैम्डा डैश, लेट से लैम्डा डैश भी आपको गिवन है, ओ सॉरी लैम्डा डैश भी गिवन होगा, तो मतलब आपने क्या करोगे फिर लैम्डा डैश निकालोगे यहाँ से, ठीक है। Lambda dash minus lambda equals to क्या होता है, h upon m zero c into one minus cos theta. H upon m zero c की वैल्यू रखोगे, सारा कुछ कांस्टेंट है, one minus cos theta, theta आपको गिवन है थर्टी, और लैम्डा आपको गिवन है टेन एंगस्ट्रम, रख दोगे लैम्डा डैश यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है। आ, दिक्कत की बात नहीं है, ये हम सॉल्व करेंगे बाद में, अभी समझ में नहीं भी आ रहा तो कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है। बस मैं क्या कर रहा हूँ, फॉर्मूला लिखा हुआ है, इस फॉर्मूले का यूज़ कैसे करना है वो बता रहा हूँ, ठीक है। ये तो होता है फॉर्मूले में यार, एक दो तीन अननोन टर्म्स हैं, बाकी सारे कांस्टेंट हैं। आपको लैम्डा डैश और लैम्डा दे दिया जाएगा, बोलेगा थीटा निकालो, या लैम्डा डैश और थीटा दे दिया जाएगा, बोलेगा लैम्डा निकालो, या लैम्डा और थीटा दे देगा, बोलेगा लैम्डा डैश निकालो, बस ये तो होगा। उसके अलावा आपको और कौन सी चीज़ निकालनी पड़ सकती है, आपको फ्रैक्शनल शिफ्ट भी निकालना पड़ सकता है, लैम्डा डैश अपॉन लैम्डा, इसको बोलते हैं फ्रैक्शनल शिफ्ट, ठीक है। ये मैंने शॉर्ट में लिख दिया, ये T I O N A L F, ठीक है, fractional, F R A C T I O N A L, fractional shift आपसे क्वेश्चन में पूछता है कि what is the fractional shift in this case. आपको सारी वैल्यूज़ गिवन होंगी, आपने फॉर्मूले में निकालना होगा। बात समझ आ गई। न्यूमेरिकल्स इसके हम करेंगे बाद में, बट पहले अभी के लिए हम इसको करते हैं डिराइव। बात समझ आ गई, हो क्या रहा है, एक फोटोन आया विथ सम वेवलेंथ लैम्डा, वो एक इलेक्ट्रॉन से टकराया, इलेक्ट्रॉन से टकराने के बाद फोटोन सम थीटा एंगल पर स्कैटर हो गया और उसकी वेवलेंथ बन गई lambda dash. So lambda dash minus lambda, जो चेंज इन वेवलेंथ होगा वो होता है h upon m zero c one minus cos theta. So this is the complete, ठीक है, जो सिस्टम अपने पास हो रहा है इसमें वो ये है आपके पास। अब इसको डिराइव करने के लिए we have to use only two things जो कि हम कोलिजन में करते हैं वहाँ पर। uh, पहला है कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, दूसरा है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। उसको हम सॉल्व करते जाएंगे करते जाएंगे and we will find out the final formula. ये फॉर्मूला हमारा निकल जाएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं फिर। उसके लिए हमें डायग्राम में कुछ चेंजेस करने होंगे।
चेंजेस यानी इसको और ज़्यादा हमने बढ़िया बनाना होगा। This is a photon, this is an electron. एक काम करते हैं, इसको एक कोने पे बना लेते हैं। This is a photon, this is an electron. Electron इधर को चला गया, फोटोन इधर को चला गया, ठीक है। मैं अलग अलग उससे बना रहा हूँ so that you don't get confused. ये रहा इलेक्ट्रॉन, फोटोन इस तरह से जा रहा है कुछ वेव की तरह, ठीक है। This is an x-ray photon by the way. तो ये गया, वो इलेक्ट्रॉन तो स्माइली बन गया। चलिए इलेक्ट्रॉन इधर को निकल गया। मैंने क्या बोला, लैम्डा के साथ आया, लैम्डा डैश के साथ निकला, थीटा एंगल फाई एंगल। अब ध्यान देना, this is a photon, photon की वेलोसिटी किधर को है, इधर को है, उसका मोमेंटम भी किधर को होगा, इधर ही को होगा, यस और नो। Now electron इधर को है, इलेक्ट्रॉन का मोमेंटम किधर को होगा, इधर को होगा ना, पी ई, यस और नो। भाई जहाँ को वेलोसिटी वहीं को मोमेंटम भी होगा। ये क्या है, थीटा एंगल है, सो एक्स एक्सिस की तरफ को क्या होगा, P E cos theta, sorry this is not theta, एक फाई लेना है, एक थीटा लेना है। फाई और थीटा के बीच में भी रिलेशन होता है guys, so we will derive it later. इसको हम स्कैटरिंग एंगल बोलते हैं, ठीक है, स्कैटरिंग एंगल के लिए फॉर्मूला बोलते हैं, यानी वहाँ पर थीटा फाई की वैल्यू निकाली जाती है, बट उसको बाद में पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। सब्सक्राइब करके रखना, बेल आइकन दबा के रखना, नोटिफिकेशन आ जाएगा। What will be this, this will be P E sine phi, yes yes और नो। भाई इधर को पी ई है, इधर को पी ई कॉस थीटा, इधर को P E sine theta. P E क्या है, P is the momentum of this electron, momentum यानी मास इनटू वेलोसिटी, बस, ठीक है, यही है पी ई और कुछ नहीं है, मुझे टेंशन नहीं लेना है। इसके बाद आ, इसके बाद यस, इसके बाद ये है अपने पास फोटोन। फोटोन किधर को गया, इधर को गया, इसको हम बोल देते हैं पी न्यू, तो इधर को क्या हो जाएगा, पी न्यू कॉस थीटा होगा, याद रखना फाई नहीं होगा। इधर को क्या होगा, P nu sine theta not phi, क्योंकि ये एंगल थीटा है ना, ठीक है। ये वेक्टर है आपका A vector, this is some angle theta, so this is A cos theta, this is A sine theta. भाई बेसिक वेक्टर है यार, ठीक। चलिए तो ये पूरा डायग्राम बन चुका है। Now what we have to do is we have to use the simple conservation of energy and conservation of momentum. Okay, चलिए सो सो यूज़ करते हैं उसको। First we have to use the conservation of energy. अब देखिए स्कैटर्ड इलेक्ट्रॉन है, उसकी एनर्जी क्या होगी, E equals to M C square पढ़ा है ना आपने, ठीक है, यस। ये जो रिसर्च पेपर है आइंस्टाइन का जिसमें उन्होंने E equals to M C square लिखा हुआ है, थ्री करोड़ में उसकी नीलामी भी होने जा रही है, आज ही पढ़ा मैंने, ठीक। सो ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। एम सी स्क्वायर बोले तो M zero over under one minus V square over C square into C square, yes और नो। भाई कोई रिलेटिविस्टिक पार्टिकल है, अब देखो यहाँ पर फोटोन वोटोन की बात हो रही है, so obviously this will be a relativistic case. So V velocity से अपना इलेक्ट्रॉन जा रहा है, वी वेलोसिटी से इलेक्ट्रॉन जा रहा है, सो उसका मास क्या होगा, that will be relative mass, और रिलेटिव मास क्या होता है, M equals to M zero over under root one minus V square over C square. ये फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो अभी पढ़ लो, ठीक, या रिलेटिविटी में हम बाद में पढ़ लेंगे इसको।
So now let us use the conservation of energy. Conservation of energy क्या बोलते हैं कि जो इनिशियल एनर्जी है और जो फाइनल एनर्जी है वो सेम होगी पूरे के पूरे सिस्टम की। क्या होगा इनिशियल एनर्जी क्या होगी? What is the energy of the photon? Photon की एनर्जी क्या है? H nu. Yes, H nu energy के साथ ये इंसिडेंट हुआ था, यहाँ से एच न्यू एनर्जी के साथ गया था ना, यहाँ एच न्यू डैश हो गई थी energy. Plus initial energy of electron क्या है? पहले रेस्ट पर है ना ये, पहले इलेक्ट्रॉन कहाँ पर है? रेस्ट पर है। सो इसकी एनर्जी क्या होगी? M zero C square. Yes और नो? भाई एनर्जी क्या है? एम सी स्क्वायर है, वेयर एम इज द मास। अब रेस्ट पर मास क्या होगा? रेस्ट मास होगा। वैसे भी इस फॉर्मूले में रख लो, इनिशियल जो वेलोसिटी है that is zero. Yes और नो? भाई ध्यान से समझो इसको आप। हम क्या बोल रहे हैं? एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन। एक काम करता हूँ मैं, दोनों अलग अलग ले लेता हूँ, ठीक है। Initial energy of electron, final energy of electron, initial energy of photon, final energy. देखो सबका समझ आना जरूरी है, सबके समझ में आना जरूरी है। इनिशियल एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होगी? एम जीरो सी स्क्वायर। क्यों? क्योंकि एनर्जी क्या है? E equals to M C square है, and at rest the mass becomes M zero, where M zero is rest mass. मतलब रेस्ट पर बॉडी है तो उसका मास एम जीरो होगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। Because initially this is at rest, so M becomes M zero. चाहो तो आप इसमें v equal to zero रख लो, v equal to zero रख दोगे तो ये एम जीरो ही बन जाएगा, ठीक है, एम जीरो सी स्क्वायर ही बन जाएगा। And final energy is what? ये जो अपना पूरा टर्म है M zero over under root one minus V square over C square. ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि we velocity से मूव करने लग गया था बाद में, into C square. What will be the initial energy of photon? Important term है, एच न्यू होगा, हमने लिखा हुआ है सीधा सीधा। फाइनल क्या है? एच न्यू डैश है, बस अब कोई दिक्कत नहीं है, लगा दो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंट एनर्जी। क्या होगा conservation of energy? Initial energy of both the particles, what? M zero C square plus h nu equals to final energy. Final energy क्या है? M zero over under root one minus v square over c square into c square. This is the final energy of electron plus final energy of electron h nu dash. बात समझ आ गई? अब एक काम करो, एच न्यू डैश को, एच न्यू और एच न्यू डैश को एक साइड ले जाओ। H nu minus h nu dash equals to M zero over under one minus v square over c square into c square minus M zero C square. ये हो गया। अब एक काम करो, सब में अपॉन सी कर दो। क्यों? अभी देखेंगे बाद में। वो इसलिए क्योंकि बाद में जब कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाएंगे तो वहाँ पर एच न्यू ओवर सी के टर्म्स में ये पूरा पूरी चीज़ें आएंगी, ठीक है। तो इसलिए हमें एच न्यू अपॉन सी में इसको हम चेंज कर रहे हैं।
यहाँ पर तो ऊपर सी स्क्वायर है तो सिंपली सी हो जाएगा, माइनस एम जीरो सी। ये बात समझ आ रही है कि नहीं आ रही? हमने क्या किया, कुछ भी नहीं किया, initial energy equal to final energy किया, उसी को हम रीअरेंज कर रहे हैं। पहले हम एच न्यू वाले टर्म्स एक साइड ले गए, ठीक है, फिर उसके बाद हमने अपॉन में सबके सी कर लिया। ये क्यों किया, क्योंकि अभी आप देखते जाओ आगे को, थोड़ा सा सब्र रखो। हम जब कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाएंगे ना, conservation of momentum, initial momentum equal to final momentum, वहाँ पर एच न्यू ओवर सी के टर्म्स में अपने आप चीज़ें आ जाएंगी। तो इसलिए आ, कुछ ठीक है टर्म्स कैंसिल होंगे बाद में, that is why हम इसको एच न्यू ओवर सी के टर्म्स में कर रहे हैं। चाहे तो आप पहले कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगा लो, वहाँ पर आपको एच न्यू ओवर सी के टर्म्स में चीज़ें मिलेंगी या इसके स्क्वायर के टर्म्स में चीज़ें मिलेंगी, तो आपको फिर खुद ही समझ आ जाएगा कि हमें टर्म्स कैंसिल करने हैं, तो हमें वहाँ से भी कुछ एच न्यू ओवर सी लाना पड़ेगा। चलिए कोई डोंट बॉदर इट, हम आगे बढ़ते हैं तो आपको खुद ही समझ आ जाएगा। अब क्या करें, यहाँ पर एक काम करते हैं, h nu over c minus h nu dash over c, इसको इधर ले आओ, प्लस एम जीरो सी, इस एम जीरो सी को मैं इधर ले आया, equals to m zero over under root one minus v square over c square. क्यों लाया इधर? क्योंकि हमें स्क्वायर करना है। अब स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, दोनों साइड स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, ये पूरा टर्म है, इधर ये पूरा टर्म है, दोनों साइड स्क्वायर कर दो। यहाँ पर देखो कितने टर्म्स हैं, वन टू थ्री, तीन टर्म्स हैं। So a plus b plus c का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus c square plus two a b. अब ए बी देखो, टू ए बी, बी क्या ये है ना भाई, सिंपल सा फॉर्मूला लगाना है और कुछ नहीं करना है। चाहूँ तो मैं इसको प्लस ऐसे लिख सकता हूँ, minus of h nu dash by c लिख सकता हूँ ना, कोई दिक्कत तो नहीं है, ये बच्चों वाली चीज़ें हैं। सो टू इंटू क्या कर लो इसको, अब ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है, कुछ नहीं कर रहा हूँ मैं, a plus b plus c का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगा रहा हूँ। H nu over c into h nu dash over c minus two b into c h nu dash by c into m zero c, yes, plus two h nu over c into m zero c, हो गया ना। A square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two a c equals to इस साइड का भी स्क्वायर कर दो, m zero square c square over under root cancel हो जाएगा, one minus v square over c square बचेगा। लेट अस से दिस, कोई इक्वेशन कंसिडर की क्या हमने नहीं किया ना अभी तक, इक्वेशन वन मान लो फिर इसको, ठीक है, इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं। अब देखो याद रखना ये इक्वेशन हमारे एच न्यू ओवर सी के square, h nu dash over c के स्क्वायर के टर्म्स में चीज़ें आ रही हैं। Now let us use the conservation of momentum. Conservation of momentum क्या होता है, initial momentum equals to final momentum. Momentum दो एक्सिस के टर्म्स में देखेंगे यार, पहले एक्स एक्सिस के टर्म्स में, फिर वाई एक्सिस के टर्म्स में, ठीक है।
भाई टोटल मोमेंटम का मतलब क्या है कि momentum along the x axis must be conserved and momentum along the y axis must be conserved. So x axis में देखो, डायग्राम को देखो अब ध्यान से दोबारा से। What is the momentum in x axis? Momentum in x axis इधर को फोटोन का क्या है, फोटोन का क्या है मोमेंटम, मोमेंटम की बात हो रही है। एनर्जी क्या है, एच न्यू है, वेलोसिटी क्या है, सी है, एच न्यू बाई सी होगा, यस और नो। भाई मोमेंटम क्या होता है, मोमेंटम एनर्जी अपॉन वेलोसिटी होती है ना यार। P equals to E by C, yes और no? P equals to E by C. So क्या हो जाएगा, एनर्जी कितनी है, एच न्यू है ना, H nu by C. So initial momentum of photon is h nu by C. What is the initial momentum of electron? Nothing, zero, क्योंकि रेस्ट पर है। Yes, so this is the initial momentum, this is the P initial, total जितना है। अब रखो पी फाइनल, फाइनल मोमेंटम क्या होगा, ठीक है, फाइनल मोमेंटम क्या होगा, एक्स एक्सिस में बोल रहा हूँ मैं, एक्स एक्सिस में। What is the momentum of electron along x axis? Electron का वैसे मोमेंटम पी ई है, यानी एम वी है, but what is along x axis, इस एक्सिस के अलोंग क्या है, एम वी कॉस फाई होगा कि नहीं होगा भाई बताओ, एम वी कॉस फाई होगा नहीं होगा। इधर को एम वी है, ये एक्स एक्सिस है, एम वी के साथ, सॉरी एक्स एक्सिस के साथ फाई एंगल बना रहा है, ये एम वी है, so what will be this, M V cos phi, yes और नो। सिमिलरली यहाँ को क्या है, यहाँ को मोमेंटम कितना है, H nu dash by C है ना, यस और नो। भाई इधर को एनर्जी कितनी है, फोटोन गया ना ऊपर को, तो ऊपर को फोटोन गया, कितनी एनर्जी लेके गया, एच न्यू डैश एनर्जी लेके गया, तो मोमेंटम कितना होगा, H nu dash by C होगा। इधर को H nu dash by C momentum है, ये थीटा एंगल है, तो इधर को मोमेंटम कितना होगा एक्स एक्स की तरफ, H nu dash by C into cos theta होगा, यस और नो। सिंपल सी चीज़ है, वेक्टर लगा रहा हूँ मैं, this is the Y axis. देखो ना ये वेक्टर है, एम वी इधर को है और ये एम वी एक्स एक्सिस के साथ फाई एंगल बना रहा है, सो एक्स एक्सिस में क्या कंपोनेंट होगा इसका, थीटा कॉस कंपोनेंट होगा, एम वी कॉस थीटा, और यहाँ पर थीटा क्या है, फाई है, यानी एंगल क्या है, फाई है, so M V cos phi. This is the momentum of electron along x axis, momentum of electron x axis plus momentum of photon along x axis. बात समझ आई कि नहीं आई, ध्यान से देखना है इसको। So this is the total momentum, total final momentum of both the particles along x axis, yes और नो, ठीक है। Total momentum along x axis, along x axis बन गया हमारे पास। Initial momentum was h nu by C, electron का तो जीरो था, and final momentum is m v cos after collision ना, ये आफ्टर कोलिजन है। This is L H S में क्या है, बिफोर कोलिजन, आर एच एस में क्या है, आफ्टर कोलिजन, ठीक है, plus h nu dash by C. बात तो समझ आ रही है ना यार, कोई डाउट होगा तो एक कमेंट बॉक्स में पूछ लेना आप, ठीक है। H nu by C equals to m v cos phi, yes, initial momentum and final momentum. Similarly in y axis, y axis में क्या होगा देखो, वाई एक्सिस के अलोंग तो भाई कोई मोशन ही नहीं है, इनिशियल में कोई मोशन है क्या? फोटोन पूरा का पूरा एक्स एक्सिस में है, सो वाई एक्सिस में इसका वेलोसिटी कंपोनेंट जीरो है, और इलेक्ट्रॉन तो वैसे खुद ही रेस्ट में है, सो वाई एक्सिस में कोई भी मोमेंटम नहीं है। वाई एक्सिस में इनिशियल कोई भी मोमेंटम नहीं है, जो भी है फाइनल है। फाइनल क्या होगा? इलेक्ट्रॉन इधर को गया, सो एक्स एक्सिस में क्या कंपोनेंट होगा? P E sine phi, sorry Y axis में आ, होगा ना यार भाई, ये देखो इधर को एम वी है, इधर को एम वी कॉस फाई, तो इधर को एम वी साइन फाई, और इधर को फोटोन का मोमेंटम है तो इधर को उसका कॉस कंपोनेंट, इधर को उसका साइन कंपोनेंट। बात समझ आ रही? तो वही तो होगा, क्या होगा? What is the, अब हम पॉजिटिव वाई एक्सिस में ले रहे हैं, देखो ये प्लस वाई एक्सिस है, this is minus Y axis, so you can understand कि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, तो जब टोटल निकालेंगे वेक्टर्स है तो माइनस हो जाएगा, यस और नो। सो फाइनल मोमेंटम क्या होगा? पहले तो फोटोन का, ठीक है, फोटोन का momentum along Y axis plus electron का मोमेंटम अलोंग वाई एक्सिस। बात समझ आ रही नहीं आ रही? ये फाइनल मोमेंटम है। इनिशियल मोमेंटम वाज जीरो दोनों पार्टिकल का, इक्वल टू हम क्या कर रहे हैं, final momentum along Y axis, momentum of proton photon along y axis plus momentum of electron along y axis. What is the momentum of photon? H nu dash by c along uh, x axis, y axis है तो क्या हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा, प्लस इलेक्ट्रॉन का क्या है, एम वी है, वाई एक्सिस में क्या हो जाएगा, साइन फाई हो जाएगा। अब ध्यान दो, एक वेक्टर इधर को है, एक वेक्टर इधर को है, नेट निकालते हैं तो नेट निकालने में क्या हो जाता है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में तो माइनस हो जाता है, सो ये माइनस हो जाएगा, minus M V sine phi. बात समझ आई कि नहीं आई? यस और नो बताओ भाई। देखो सिंपल सी चीज़ है, आ, अब दो ही कंपोनेंट आपने देखने हैं, यहाँ को गया फोटोन, ठीक है, यहाँ को गया फोटोन, यहाँ को गया इलेक्ट्रॉन। सो हमने वाई एक्सिस में देखना था, ये फोटोन है तो ये फोटोन का वाई एक्सिस का कंपोनेंट, ये फोटो ये इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन का वाई एक्सिस का कंपोनेंट, ठीक है। फोटोन का मोमेंटम था H nu dash by C, तो उसका वाई एक्सिस का कंपोनेंट हो जाएगा H nu dash by C sine theta, और यहाँ को इलेक्ट्रॉन का वाई एक्सिस में कंपोनेंट था एम वी, सो उसका वाई एक्सिस में जो कंपोनेंट है वो जाएगा एम वी साइन थीटा, बस, ठीक है, थीटा यानी phi, M V sine phi. तो यही चीज़ है, हमने कर दिया initial momentum equals to final momentum. क्या करना है अब, दोनों साइड कर दो स्क्वायर। एक और काम करो यार, एम एम वी की जगह, एम की जगह एम जीरो, वो जो फॉर्मूला रिलेटिविस्टिक मास का वो रख दो, M zero over one root one minus V square over C square, ठीक है। अब इसी को सॉल्व करते जाना हमने आगे को। एक्स एक्सिस में क्या था, नोट भी करते जाना है इसको। एक्स एक्सिस के अलोंग जो फॉर्मूला है उसको मैं दोबारा लिख दूँ, H nu by C equals to M V, M V की जगह मैं क्या लिख रहा हूँ, M zero over hundred one minus V square over C square into V cos, ये यही है, मैं इसको चेंज कर रहा हूँ, into cos phi है plus h nu dash by c cos theta. Theta और फाई में ध्यान रखना है, कौन सा थीटा रख रहे हो कौन सा फाई रख रहे हो, यही इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहीं पर आपकी गलती भी हो सकती है। H nu dash by c sine theta minus m zero over under one minus square sine phi. क्या क्या मैंने एम की जगह m zero over under one minus v square over c square रख दिया। इसको मान लो इक्वेशन सेकंड, इसको मान लो इक्वेशन थर्ड। इक्वेशन वन हमने पहले मान ली थी, ठीक है, ये होगी इक्वेशन सेकंड, ये होगी इक्वेशन थर्ड, ठीक है। अब क्या करो, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। अच्छा ये ज़ीरो है ना, equal to zero, zero equal to this, so zero equal to this, ठीक है। तो क्या करेंगे, एक को एक साइड ले जाओ तो ये बीच में इक्वल का साइन आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। यस और नो भाई, क्या करो इसको इस साइड ले जा लो ना, तो ये प्लस हो जाएगा। So m v sine theta equals to h nu dash by c sine theta हो जाएगा, तो वही किया मैंने। So h nu dash over c sine theta equals to m zero sine theta, ठीक है। अब एक काम करो, दोनों साइड स्क्वायर कर दो और दोनों को ऐड कर दो। क्यों करना है, देखो यहाँ ध्यान दो, h nu dash over c का whole square, h nu dash over c का होल स्क्वायर, ये हमारी इक्वेशन कहाँ से निकल के आई थी, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी में। यहाँ पर भी कुछ कुछ ऐसे ही टर्म्स आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, देखो h nu dash by c, h nu dash by c, देखो इनको स्क्वायर करेंगे और कैंसिल आउट कर देंगे आराम से, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, ठीक है। तो चलिए हमारे दो इक्वेशंस क्या क्या आई है, एच न्यू बाई सी, ठीक है, मोमेंटम लगाई हमने, तो एक्स एक्स के अलोंग क्या आई, एच न्यू बाई सी, मैं लिख दूँ पूरी, माइनस एच न्यू, सॉरी हाँ, minus h nu dash by c cos theta equals to, ये इक्वेशन है, ठीक है, ये जो इक्वेशन है second equation, h nu dash by c cos theta equals to m zero v over, ठीक हो गया, m zero v upon under root one minus v square over c square cos phi. This was the second equation. कोई दिक्कत नहीं, दोबारा टू लिख लेता हूँ। थर्ड इक्वेशन क्या थी, h nu dash by c sine theta equals to m zero upon under root one minus v square over c square sine phi, यही थी। यस, तो दो इक्वेशन बन चुके हैं। अब देखो दोनों साइड स्क्वायर करेंगे, ऐड करेंगे, तो आप यहाँ पर समझ रहे होगे, देखो cos theta sine theta, cos theta sine theta square करके ऐड करेंगे तो ये वन हो जाएँगे सिंपली। तो दोनों साइड स्क्वायर करो, दिस इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, और दोनों को ऐड कर दो, क्या आ जाएगा, L H S L H S add होंगे। देखो ऊपर का एल एच एस क्या होगा, h nu by c a square plus b square minus two a b इस रूम में गर्मी बहुत होगी यार। प्लस देखो ये ऊपर का एल एच एस हो गया, ठीक है। अब नीचे वाली इक्वेशन का एल एच एस ऐड करना है इसमें, h nu dash by c का whole square sine square theta, yes और नो हो जाएगा। ऐसी आर एच एस भी ऐड कर दो, equals to R H S में क्या है, M zero V upon under root one minus V square over C square, इस पूरे का square cos square phi plus नीचे वाले इस वाई एक्सिस का जो है अब ऐड कर दो R H S, M zero V over under root one minus V square over C square sine square. साथ में करते हुए रहना तो ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। तो हमने दोनों इक्वेशंस का स्क्वायर किया, दोनों को ऐड कर दिया, ये टर्म हमारे पास आ गया। अब ध्यान देना, यहाँ पर देखो ये टर्म देखो और ये टर्म देखो, ये कॉमन आ रहा है h nu dash by c का होल स्क्वायर, ऐसे यहाँ पर ये वाला टर्म कॉमन आ रहा है, कॉमन लोगे अंदर क्या बचेगा, cos square theta sine square theta, यहाँ पर भी cos square theta cos square phi sine square phi दोनों वन हो जाएंगे। तो क्या बचेगा आपके पास, आपके पास बचेगा एच न्यू ओवर सी का whole square plus h nu dash over c का होल स्क्वायर, कॉमन लिया तो cos square theta sine square theta बचा, अंदर वन बन गया, minus two h square nu nu dash over c square cos theta equals to R H S में क्या बचेगा, M zero V over under root one minus V square over C square का होल स्क्वायर, दोनों कॉमन आएगा, cos square phi sine square phi one हो जाएगा, तो इतना बचेगा आपके पास आर एच एस में। इसको मान लो आप इक्वेशन कितनी, फोर्थ, ठीक है, इक्वेशन फोर्थ में पहुंचे, इसको इक्वेशन फोर्थ मान लो। अब देखो हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन जो थी, जो हमने कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाई थी, h nu over c, h nu dash over c square, ये सारे टर्म्स आए थे, यहाँ पर भी कुछ ऐसी टर्म्स देखने को मिल रहे हैं। तो अगर हम इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दें तो क्या ये कुछ टर्म्स हमारे कैंसिल होंगे या नहीं होंगे, हो जाएंगे ऑब्वियसली, ठीक है। सो हम क्या करते हैं, इक्वेशन सेकेंड में से इक्वेशन फोर को माइनस कर देते हैं, ठीक है। Equation second minus equation four याद रखना, इसमें ज़्यादा टर्म है ना इसलिए तो उससे उसको माइनस करते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो इक्वेशन, ओ सॉरी सेकेंड नहीं फर्स्ट है, equation first, equation first minus equation. So first equation क्या है हमारे पास, ध्यान दो ऊपर जो हमने कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगा के निकाली थी, एच न्यू ओवर सी का होल स्क्वायर, क्या आई थी पूरी equation, h nu over c का whole square plus h nu dash over c का whole square plus M zero C का होल स्क्वायर, देखो ये थोड़ा बड़ा सा है, एम जीरो सी का whole square minus two A B two फिर plus two B C plus two A C करके हमने पूरी इक्वेशन निकाली थी। इसको दोबारा से लिख दो आप, ठीक है, ये पूरी इक्वेशन नीचे दोबारा लिख दो, ठीक है, माइनस कर दो ये वाली इक्वेशन, ये वाली इक्वेशन। अब इसमें क्या क्या टर्म्स हैं, इसमें भी एच न्यू बाई सी का होल स्क्वायर प्लस, अब मुझे क्या है बार बार ऊपर जाना पड़ रहा है तो इसमें टाइम ज़्यादा वेस्ट होगा, इसलिए मैं सीधे सीधे लिख देता हूँ। देखिए बार बार ऊपर फिर स्वाइप करके फिर नीचे आना पड़ रहा तो इसलिए दिक्कत हो रही। Minus two h square nu nu dash over c square cos theta, ये टर्म्स आएंगे equals to R H S में भी दो टर्म्स हैं, उनको हम लिख लेंगे कुछ इस तरह से। आर एच एस में टर्म्स क्या है, m zero square c square over, ये सेम टर्म्स है, ठीक है, ओ सेम टर्म्स नहीं है। देखो यहाँ पर एम जीरो वी है, यहाँ पर एम जीरो सी है, याद रखना फर्स्ट इक्वेशन में। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा m zero c square over under root one minus v square over c square, इसका स्क्वायर है, ठीक है, m zero square c square minus m zero square v square over one minus v square by c square, याद रखना ये टर्म है। तो यहाँ से हम ये कॉमन निकाल सकते हैं ना, m zero square over one minus v square over c square. पूरा मैथमेटिकल है गाइस, कुछ नहीं है इसमें। One minus v square over c square into अंदर क्या बचेगा, c square minus v square बचेगा, ठीक है। तो ये हमने क्या किया है, इक्वेशन वन माइनस इक्वेशन फोर किया है। ऐसे ही देखते रहोगे तो समझ नहीं आएगा, कॉपी पकड़ो, पेन पकड़ो, उसमें साथ में करो भी कि हम कर क्या रहे हैं, तभी तो समझ आएगा ज़्यादा अच्छे से, यस और नो, ठीक है। तो समझ आ रहा है तो बहुत बढ़िया है, नहीं आ रहा तो एक कॉपी पकड़ो, पेन पकड़ो, साथ में करो, तभी समझ आएगा, वरना नहीं आएगा, ऐसे देखते रह जाओगे, ठीक। चलिए, सो हमने क्या किया, हमने सबसे पहले डायग्राम बनाया, इक्वेशन फर्स्ट, सॉरी वहाँ से हमने मोमेंटम एनर्जी ली, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाया, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाया, एक इक्वेशन कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी से निकली, एक इक्वेशन कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम से निकली, दोनों में कुछ कुछ सेम टर्म्स थे तो हमने दोनों को माइनस कर दिया, ठीक है। दोनों को माइनस किया तो हमारे पास एक इक्वेशन निकल कर आई, इक्वेशन निकली कुछ इस तरह से। अब ये इसको मैं नीचे लिखूँ दोबारा तो क्या बन जाएगा, m zero square c square, ठीक है, minus two h square nu nu dash by c square into one minus cos theta. अब वन माइनस कॉस थीटा कहाँ से आया, देखो इसमें कॉस थीटा बच रहा है और ऐसी सेम टर्म एक यहाँ बच रहा था ऊपर, ठीक है, अगर आपने ध्यान दिया हो, ये देखो एक सेम टर्म यहाँ पर ये बच रहा है, तो इसको हमने कॉमन निकाल दिया है, कॉमन निकाला तो ये वन माइनस कॉस थीटा वहाँ से बच गया, ठीक है। ऐसे एक और टर्म कॉमन आ रहा है, plus two h m zero c over c, तो अंदर बच रहा है न्यू माइनस न्यू डैश, ठीक, इक्वल्स टू हो जाएगा m zero square over one minus v square over c square into c square minus v square. अब जो वी है that is two less than c ना, यस और नो, ठीक है, v is less than c, तो ये क्या हो जाएगा m zero c square minus two h square nu nu dash by c square into one minus cos theta plus two h m zero c by c nu minus nu dash equals to, अब देखो ये टर्म M zero square over one minus v square over c square, v is two less than c, तो वन माइनस we by सी क्या हो जाएगा, v, v two less than c है तो v by c is two less than one, v square by c square is two less than one, so ये टर्म कैंसिल हो जाएगा, अपॉन में वन बचेगा और c square minus v square will be simply c square, yes और नो, ठीक है। तो ये एम जीरो सी स्क्वायर बचा इस साइड। अभी एक zero M zero C square इधर है, एक एम जीरो सी स्क्वायर है, दोनों कैंसिल हो गए। क्या बचा आपके पास, बचा minus two h square nu nu dash by c square into one minus cos theta plus two h m zero c by c nu minus nu dash equals to zero. इसको इधर ले जाएंगे तो ये प्लस बन जाएगा two h square nu nu dash by c square into one minus cos theta equals to two h m zero c by c nu minus nu dash. ये बन गया। कैंसिल होने वाले टर्म्स को कैंसिल कर दो, एच स्क्वायर से एच कैंसिल, सी से सी स्क्वायर कैंसिल। क्या बचा आपके पास, आपके पास बचेगा h nu nu dash by c into one minus cos theta equals to, अब देखो कुछ कुछ हम उस फॉर्मूले के फ्रेम में आ रहे हैं, न्यू माइनस न्यू डैश। यहाँ से अगर हम न्यू माइनस न्यू डैश की वैल्यू लिखें, so nu minus nu dash equals to what, h nu nu dash over m zero c square one minus cos theta. अब न्यू क्या होता है, nu equals to c upon lambda होता है, और न्यू डैश क्या हो जाएगा, सी अपॉन लैम्डा डैश हो जाएगा। दोनों वैल्यूज रख दो यहाँ पर, nu equals to c upon lambda minus nu dash equals to c upon lambda dash equals to h into nu क्या, c upon lambda, c upon lambda, nu dash क्या, सी अपॉन लैम्डा डैश, और यहाँ क्या है अपॉन में one zero c square into one minus cos theta. Yes, ये देखो ना, एच था nu dash nu dash nu dash nu और nu dash into one upon m zero c square into one minus cos theta. C C C square cancel, क्या बना c over lambda minus c over lambda dash equals to h upon lambda lambda dash into m zero. Yes, ये एम जीरो भी है, यस और नो, ठीक है। यहाँ से निकालो सी बाहर, सी कॉमन निकालो और लैम्डा लैम्डा डैश को ले जाओ इधर। अब कुछ नहीं करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है। यस, चलो सी बाहर नहीं भी निकालते हो तो lambda lambda dash upon lambda into c, एक काम करें, चलो सी बाहर निकाल ही देते हैं, सी बाहर निकालते हैं और इस साइड ले जा लेते हैं, ठीक है। सी को इस साइड ले जा लेते हैं तो सी नीचे मल्टीप्लाई में आ जाएगा, minus lambda lambda dash upon lambda dash equals to h over m zero. ये सी दोनों साइड से कॉमन आया और नीचे चला गया, वन माइनस कॉस थीटा। अब देखो यहाँ पर लैम्डा से लैम्डा कैंसिल, लैम्डा डैश से लैम्डा, क्या हुआ ना, ये टर्म हमने क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया इधर, तो ये दोनों से मल्टीप्लाई होगा ना डिफरेंस में है तो Lambda dash बचा माइनस लैम्डा बचा equals to h over m zero c into one minus cos theta. ये तो फॉर्मूला था, लैम्डा डैश माइनस लैम्डा, ये तो क्या होता है, ये तो डेल्टा लैम्डा होता है। Del lambda equals to h over m zero c into one minus cos theta. So this is the Compton shift. ये आपके पास फॉर्मूला है कंप्लीट। यहाँ से आपके न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं और अगर आप ग्रेजुएशन में हैं तो आपको डेरिवेशन भी पूछा जा सकता है। तो क्या करना है, हमने डायग्राम बना देना है, वी सी वेलोसिटी से फोटोन डालना है, उसके बाद कोलाइड कराना है दोनों को, इलेक्ट्रॉन को एक फाई एंगल पे, फोटोन को थीटा एंगल पे। फाई और थीटा के बीच में क्या रिलेशन है वो नेक्स्ट लेक्चर में हम डिराइव करेंगे। और फिर हमने क्या करना है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाना है, इनिशियल एनर्जी दोनों पार्टिकल्स की, फाइनल एनर्जी दोनों पार्टिकल्स की, दोनों को इक्वल करना है, उसको रीअरेंज करना है, कैसे करना है वो पूरा हमने देखा। उसके बाद वहाँ से हमारी एक इक्वेशन निकलेगी। फिर हमने कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाना है, दो एक्सिस के अलॉन्ग, वाई एक्सिस के अलॉन्ग एंड एक्स एक्सिस के अलॉन्ग, दोनों की एक एक इक्वेशन निकलेगी। एक्स एक्सिस के अलॉन्ग मोमेंटम की कंजर्वेशन की, वाई एक्सिस के अलॉन्ग कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम की, दोनों का स्क्वायर करके ऐड कर देना है। वहाँ से भी हमारे पास एक और इक्वेशन आएगी। तो जो ऊपर कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी की इक्वेशन आई थी और नीचे कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम की जो इक्वेशन आई है, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो बहुत सारे टर्म्स कैंसिल आउट हो जाएंगे। फिर उसको फर्दर सॉल्व करते रहेंगे। सो फाइनली हमारा, और फिर c equals to nu equals to c upon lambda हम रखेंगे। सो सॉल्व करते करते हमारे पास फाइनली इक्वेशन बन जाएगी delta lambda equals to h upon m zero c into one minus cos theta, where this whole term h over m zero c is known as Compton wavelength. ठीक है, लैम्डा सी से इसको रिप्रेजेंट किया जाता है। You can write lambda c equals to h over m zero c, और we can also write del lambda equals to lambda c into one minus cos theta. So this is the complete formula, complete derivation. जो नेक्स्ट डेरिवेशन है कॉम्पटन शिफ्ट का, यानी थीटा और फाई के बीच में जो रिलेशन होता है वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। I hope आपको ये पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। और गाइस समझ में नहीं आया, इसको मैं याद करने का तरीका बताता हूँ कि कहाँ ये थीटा मतलब कौन सा एंगल है। कई बार हमें कन्फ्यूजन हो जाता है कि ये फाई है थीटा है क्या है, ठीक है, क्योंकि दोनों एंगल हम कई बार ये डायग्राम बनाते हैं ना, तो डायग्राम में कभी इसको हम थीटा लिख देते हैं, कभी फाई लिख देते हैं, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहाँ पर कॉस के साथ कॉस थीटा है या कॉस फाई है क्या है समझ में नहीं आ रहा कई बार, तो मैं तरीका बता दूँ इसको याद करने का, ट्रिक बता दूँ। डेल लैम्डा क्या है, h over m zero c one minus cos theta, ये बोला ना मैंने। तो एम जीरो, एम जीरो क्या है, रेस्ट मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है ना, और इसमें दो सबका कॉन्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन फोटोन सबका। तो जो बाद वाला टर्म आएगा this will be of photon, ये एंगल किसका होगा, फोटोन का होगा, याद रखना। M zero is the rest mass of electron, दूसरा कौन है, फोटोन है, ये, ये भी इलेक्ट्रॉन का एंगल, यानी जिस एंगल पे इलेक्ट्रॉन गया है वो एंगल नहीं होगा, जिस एंगल पे फोटोन गया है वो एंगल होगा, ये वो एंगल होगा। और अगर आपको इलेक्ट्रॉन वाला एंगल दिया हुआ है, फाई दिया हुआ है, थीटा आपको पता नहीं है क्योंकि फॉर्मूले में तो थीटा रखना है, लेकिन आपके पास फाई गिवन है तो फाई मत रख देना यहाँ पर। उसको निकालने के लिए we have another formula, we will discuss that in the next lecture. So thank you so much for watching this one. I hope आपको पसंद आया होगा, लाइक कर देना, इसको शेयर कर देना, और उसके अलावा कोई डाउट हो, कुछ फीडबैक हो, कुछ भी हो, you can, ठीक है, always give in the comment box. उसके अलावा सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना, तो आने वाले जो lectures हैं वो आपके पास नोटिफाई, नोटिफिकेशन आ जाएगा। So this is the complete formula. याद रखना ये इलेक्ट्रॉन का मास है और ये फोटोन का स्कैटरिंग एंगल है। This is the complete formula. Thank you so much for watching. See you in the next lecture. Till then bye bye, take care and have a good day.